सो हेलो एवरीवन, तो कैसे आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। सो देखो, आज के लेक्चर में हम लोग ABTA सॉल्व करने वाले हैं, वो भी लाइफ साइंस का। सो लाइफ साइंस में जो हमारे पास बेसिकली मुझे जो मिल पाया है वो दो ही सेट्स मिले हैं इंग्लिश लैंग्वेज पर ABTA में। सो उन दो ही सेट्स को हम लोग आज सॉल्व करेंगे। और जो मेनली हमारा आज के लेक्चर में जो टारगेट है वो ये है कि जो शॉर्ट क्वेश्चन है यानी कि एमसीक्यू का जो पार्ट है वो हम लोग पूरा करेंगे दोनों सेट्स का। एंड then जो वन मार्क्स का क्वेश्चन है यानी कि ट्वेंटी वन मार्क्स का जो टोटल क्वेश्चन आता है जिसमें आपका true false, fill in the blanks, match of the column जो सारे होते हैं उन सभी पार्ट्स को हम लोग आज क्लियर करने वाले हैं। सो, आपको छोटा सा काम करना है, सिर्फ कॉपी कलम निकालिए, हर एक आंसर को अपने एंड से नोट कीजिए, या अगर आप ABTA लेके बैठते हैं मेरे साथ तो काफ़ी बेहतर है, ताकि उस ABTA में आप इन सारे आंसर्स को मार्क कीजिएगा। ठीक है, जैसे हम सॉल्व करते हैं हर एक क्वेश्चन को एक्सप्लेन करते हैं, हम लोग सॉल्व करेंगे। आपको उन सारी चीज़ों को समझना है, जहाँ पे आपको लगे कि इस चीज़ को नोट करना चाहिए तो उस बात को ज़रूर नोट कीजिए, क्योंकि छोटी छोटी बातें ही हैं जो आपको आगे चल के आपके एग्जाम्स में जब आंसर को राइट करोगे वहाँ पर हेल्प करेगी। बाकी एक्सप्लेनेशन पूरा रहेगा, उसके लिए आप निश्चिंत रहे। सो उम्मीद है कि अभी तक आपने कॉपी या कलम निकाल लिया होगा और मेरे साथ लेक्चर को स्टार्ट करने के लिए तैयार होंगे। सो आइए हम लोग लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है आमिर और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल modernpadhai पर। सो आज की जो वीडियो में हम बात कर रहे हैं बेसिकली लाइफ साइंस के सेट्स के बारे में। चलिए, तो पहला सेट जो हमारा है आपका, तो यहाँ पे जो सबसे पहला क्वेश्चन देखिए उसको हम लोग गौर फरमा थोड़ा। पहला क्वेश्चन हमारा बोल रहा था gland according to you is known as master of gland. किस ग्लैंड को हम लोग मास्टर ऑफ ग्लैंड कहते हैं ये हमें सिंपली पता है। पिट्यूटरी ग्लैंड को हम लोग मास्टर ऑफ ग्लैंड कहते हैं। क्यों? क्योंकि सिंपल सा बात है, जो भी जो मेन फंक्शंस होता है हमारा पिट्यूटरी ग्लैंड हाइपोथैलेमस में पाया जाता है, और ये मेनली क्या करता है, बहुत सारे जो एक्सटीरियर एंड एंटीरियर जो ग्लैंड्स वगैरह जहाँ से हार्मोन्स रिलीज होते हैं उनकी रिलीज़ को ये कंट्रोल करता है। कब किसको कितना रिलीज़ होना है, कब किसका रिलीज़ होना जरूरी है, वो सारा कंट्रोल इसके हाथ में होता है। इस वजह का कुछ रीजन है जिसके वजह का इसको हम लोग मास्टर ऑफ ग्लैंड्स कहते हैं। होप ये क्लियर रहा होगा। मूव करते हैं हम लोग सेकंड क्वेश्चन की तरफ। तो जो हमारा सेकंड क्वेश्चन यहाँ पर है वो बोल रहे हैं from which of the following gibberellin gibberellin was discovered. अब ये देखो इसका आंसर बुक में है नहीं, सो मैंने जहाँ तक देखा इसको सबसे पहले फंगस से ही जिबरलिन हार्मोन को निकाला गया था। So please note it. Third number question है total nerves of peripheral nervous system in human is. अगर हम टोटल बात करते हैं तो यहाँ पे पेयर्स की बात करें तो पेयर्स में हमारे पास टोटल 43 पेयर्स मिलते हैं। कितने मिलते हैं भाई? 43 पेयर्स। होप ये भी क्लियर। आगे देखते हैं फोर्थ नंबर क्वेश्चन हमारे पास सिंपली है the name of sugar present in DNA is. तो वो तो आप तो सभी को पता है, सुनते आ रहे हो आप सेवन एट क्लास से, डीऑक्सीराइबोज शुगर होता है जो कि डीएनए में प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the type of asexual reproduction found in Spirogyra is. Asexual नहीं होगा यहाँ पर, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा। तो स्पायरोगैरा में किस तरह का एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन पाया जाता है? सो उम्मीद है कि ये आपको याद है। ऐसे मैंने रिप्रोडक्शन चैप्टर आपको शायद नहीं पढ़ाया है, तो रिप्रोडक्शन में देखो मेनली क्या है भाई, यहाँ पर हमारा फ्रेगमेंटेशन होता है, ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखिए, the science that deals with the study of inheritance of character, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इनहेरिटेंस ऑफ कैरेक्टर की बात कर रहे हैं तो उसको हम लोग यहाँ पर जेनेटिक्स बोलते हैं। आप एक बार चेक कीजिए। सो आई होप कि ये भी आपको क्लियर हुआ होगा। वो कौन सा है, उसको हम लोग बोलते हैं जेनेटिक्स। जेनेटिक्स ही वो ब्रांच है भाई जहाँ पर हम लोग इनहेरिटेंस कैरेक्टर्स के बारे में डिस्कशन करते हैं। How many phases are there in human development, human development में कितने फेजेस आपको देखने को मिलते हैं। आप, आप अगर इसको थोड़ा सा गौर करोगे तो आपको याद आ जाएगा। एक तो सबसे पहला स्टार्टिंग का जो फेज़ होता है वो मुझे याद नहीं आ रहा उसका नाम क्या है, मैं कोशिश करूँगा बाद में इसको आपकी स्क्रीन पर मैं दिखा दूँ। उसके बाद आपको मिलता है एडोलसेंस, देन एडल्टहुड। सो एक तो पहला हो गया जो जीरो से वन साल में चलता है पहला फेज, उसके बाद आपको एडोलसेंस मिलेगा दो नंबर पर, एडल्टहुड मिलेगा थ्री नंबर पर, देन लास्ट में आपको सेंसेशन यानी कि बुढ़ापा मिलने वाला है फोर्थ नंबर फेज पर। सो यहाँ से क्लियरली ये समझ में आता है कि चार फेज होते हैं ह्यूमन डेवलपमेंट में। तो please tick the option number four, जहाँ पर आपको फोर दिख रहे हैं। किस नंबर ऑप्शन पे आपको चार दिखाई दे रहे हैं, ऑप्शन नंबर सी पर। तो option number C is the correct answer. Then आइए, how many zygotes will be produced from the cross. अब ये क्रॉस कराया गया है, ये बेसिकली डाई हाइब्रिड क्रॉस है जो मैंने आपको ऑलरेडी एक वीडियो सेपरेटली इसमें देकर के समझाया है, जहाँ पर हमने मटर के पौधे को लेकर के एक्सपेरिमेंट किया था। यहाँ पर मटर का पौधा कैसा था हमारा, प्योर ग्रीन, ग्रीन और गोल था हमारा। तो उसमें हमने इस तरीके से लिए थे, कैपिटल आर कैपिटल आर था और कैपिटल वाई स्मॉल वाई। इसमें ये हमारा येलो कलर को दिखा रहा था और ये हमारा जो आर था ये इसको शेप का दिखा रहा था कि वो परफेक्टली सर्कुलर शेप का है। दूसरा हमने लिया था कि भैया झुरीदार है यानी कि परफेक्टली सर्कुलर शेप का नहीं है, कुछ इस तरीके से। और एक हमारा परफेक्टली सर्कुलर था और इसमें भी इसमें हमने कलर को आपका वही रखा था, यहाँ पे दो कैपिटल वाई थे। तो इस तरीके से हमने क्रॉस करा के देखा जो टोटल जो जायगोट्स बन रहे थे वो टोटल नंबर ऑफ जायगोट्स हमारे पास थे सिक्सटीन। अगर आपको डिटेल में इसको समझना है आप जाकर उस लेक्चर को देखिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। सो यहाँ पे फिलहाल आपको ऑप्शन नंबर कितना हम देख सकते हैं, डी नंबर में सिक्सटीन, उसको आप टिक कीजिए। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है Cooley's anaemia is due to. So ये देखो ये क्या होता है, बीटा ग्लोबिन का जब कमी होता है ब्लड में हमारे, सो उसकी वजह कर एनीमिया, कोलीज एनीमिया होता है हमारा। सो दो बीटा ग्लोबिन नहीं, एक बीटा ग्लोबिन की कमी होने की वजह से ये बीमारी हमें देखने को मिलती है। तो आप टिक कीजिए ऑप्शन नंबर सी। देन आइए टेन नंबर क्वेश्चन के ऊपर, दी सॉरी कहाँ गया भाई, ये नाराज़ बहुत हो जाता है लोग, तुरंत तुरंत भाग जाता है, इसको वापस बुलाओ। सो हम लोग यहाँ पे थे, हाँ, question number, the present day giraffe has a long neck as compare to its ancestors, Lamarck believed it could be, यहाँ पे इफ नहीं होगा, it could be due to, ये हो सकता है। हाँ, क्यों भाई, क्या उनका ये था, इनका मानना ये था इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टर्स, कि भाई देखो थ्योरी क्या मानी जाती है कि भाई ये लोग पहले तो गर्दन इतनी लंबे लंबे नहीं थी, चूँकि पेड़ में क्या हुआ कि नीचे के पत्ते वगैरह सूख गए तो ऊपर से पत्ते आपको दिखाई दे रहे थे पेड़ पर, तो जिराफ ने क्या किया, वो अपना सर ऐसे ऊपर उठा उठा के कोशिश कर रहे थे कि भाई जाके हम पत्ता तोड़ ले। तो उस वजह कर क्या हुआ कि कुछ कैरेक्टर्स उन्होंने ये एक्वायर्ड किया है बेसिकली, इसलिए इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टर इनका बिलीफ है। इस तरीके से जिराफ के जो गर्दन वो लंबे हो गए। अब क्या सच क्या गलत हो तो किसी को नहीं पता, बट साइंटिस्ट है वो मान रहे हैं, हमने बस उनकी बात सुन ली, माना नहीं है, ठीक है। <laughs> Okay, so let's move for the next question. So next question हमारा बोला the organ present in fish that helps to maintain buoyancy. Buoyancy कौन वहाँ पे मेंटेन करता है आपका? भाई इसका जवाब खुद ही दो ना, मैं क्यों दूँ मतलब। सो आंसर बोला आपने? नहीं बोला। इतना इजी सवाल है, स्विम ब्लैडर होता है और क्या होता है। इसमें ऑप्शन नंबर कितना है, डी पे स्विम ब्लैडर, टिक आउट करो। आगे आओ, the theory of use and disuse was given by. Use and disuse का जो थ्योरी है वो किसके द्वारा दिया गया था, ये शायद आपको ना पता हो सकता है, मैं बता देता हूँ। ये मैंने लिख रखा है यहाँ पर, theory of use and disuse जो दिया था ये लैमार्क ने दिया था। तो यहाँ पर आप ऑप्शन नंबर पहला ही ऑप्शन पे लैमार्क, इसको टिक कीजिए। Then hump in camel, camel hump यहाँ तक क्वेश्चन खत्म है। यहाँ से ऑप्शन, ऑप्शन नंबर ए में stores fat, protects diet other tissues, वो जो भी है। देखो बहुत किसी को ऐसा लगता है कि जो हम्प है वो कैमल में वाटर को स्टोर करता है, तो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स क्या करेंगे, वो ऑप्शन नंबर सी को टिक आउट करके आएंगे, hump fat metabolizes to produce water, but it is absolutely incorrect answer. The correct answer is stores fat. Hump जो है वो कैमल में क्या करता है भाई, आपका फैट को स्टोर करता है, ठीक है। ये बार बार भाग जा रहा है। हम्प जो है वो क्या करता है, कैमल में फैट को स्टोर करता है, और इसका मेनली काम ये है कि जब खाने की ज़रूरत होती है, खाने की कमी होती है, तो ये जो फैट है ये फिर फूड में चेंज हो करके इसकी भूख को मिटाता है, यानी कि उसकी जो खाने की ज़रूरत है उसको पूरी करता है। सो आई होप ये पॉइंट क्लियर रहा होगा और हमेशा क्लियर रखना है इस चीज़ को। आगे की तरफ मूव करते हैं हम लोग, जहां हमारे पास क्वेश्चन प्यारा सा है, which one is not considered at ex situ conservation. तो यहाँ पर हम लोग किसको एक्स सिटू कंजर्वेशन में यहाँ पर नहीं ये करेंगे। सो बायोस्फीयर रिजर्व जो है ये यहाँ पर एक एक्स सिटू कंजर्वेशन नहीं है। एक्स सिटू क्या होता है कि एनिमल्स जो आपके पास है उनके रिहाइश की जगह, उनके जहाँ पे वो रह रहे हैं वहाँ से उठा करके उनको हम लोग किसी जगह पे ले जाते हैं और वहाँ पे उनको अच्छे से एक तरह का आप बोल सकते हो कि सेफ इन्वायरमेंट प्रोवाइड करते हैं और उसके अच्छे से देखभाल करते हैं ताकि वो ख़त्म ना हो जाए, ठीक है। और इन सिटू क्या है भाई, जहाँ पर वो हैं उसी जगह को हम लोग रिजर्व कर लेते हैं कि भाई हाँ यही जगह है, अब इसी को इसी जगह पर हम लोग इसी इन्वायरमेंट में रहने देते हैं और यहाँ पे इसको हम लोग सेफ फील कराएंगे। तो जो बायोस्फेरिकल आपका जो रिजर्व है ये भाई इन सीटू का एग्जाम्पल होता है, एक्स सीटू का नहीं है। तो ये हमारा ऑप्शन हो गया यहाँ पर D. Then Western Ghats is an example of, Western Ghat किसका एग्जाम्पल है, तो ये एक बायोडाइवर्सिटी का एग्जाम्पल है जो ऑप्शन नंबर डी में हमारे पास क्लियरली मेंशन है। आई होप कि सारे एमसीक्यूज आपके लिए क्लियर रहे होंगे। मूव करते हैं हम लोग फिल इन दी ब्लैंक्स की तरफ, आइए। So fill in the blanks का जो पहला क्वेश्चन है वो हमें देखने को मिलता है, Fill in the blanks with proper words in the following sentences, any five. Dash is the photosynthesis nervous layer of the eyeball. Eyeball में जो फोटोसिंथेसिस नर्वस लेयर हमारा वो कौन सा है? 2.3 में बोल रहे हैं dash separation takes place during mitotic cell division. Mitotic cell division में कौन सा सेपरेशन होता है? अब ये भी मैंने आपको पूरे डिटेल में पढ़ा रखा है अपना माइटोसिस के लेक्चर में, जहाँ पर हमारा जो क्रोमोजोम्स है वो सेपरेट होता है, बट आपको यहाँ पर प्रोसेस का नाम बताना है। सो आई होप आपने रिकॉल कर लिया होगा इसके आंसर को। तो सिंपल है, मैंने आंसर बता ही दिया था chromosome. Chromosome separation takes place during mitotic. देखो क्रोमोसोम ही सेपरेट होता है और तो कुछ ज़्यादा और तो कुछ सेपरेट होता नहीं है इसमें, यहाँ पर माइटोटिक CELL DIVISION में आपका, ठीक है। और जो पहला क्वेश्चन मैंने छोड़ा था 2.2, उसका आंसर आप लिखो मोनोकोट प्लांट्स। दो तरह के प्लांट्स होते हैं, मोनोकोट और डाइकोट। तो जो मोनोकोट प्लांट्स होते हैं उसमें ग्राफ्टिंग सक्सेसफुल नहीं होती है, डाइकोट प्लांट्स में होता है। तो यहाँ पर हमारा आंसर होगा monocot. Then move for the next question, new species are evolved by, कैसे इवॉल्व होता है? इवोल्यूशन के थ्रू होता है, और क्या होता है? तो इसका आंसर सिंपल होगा आपका इवोल्यूशन। 2.4 का आंसर हो गया इवोल्यूशन। ओके, देन 2.5 में हमारे पास है stomata in the leaf of cactus is present in, बताओ कहाँ रहता है? सो ये फाइलोक्लेड में रहता है। मैं आपको स्पेलिंग दिखाता हूँ। ओके ठीक है, तुम इसका आंसर सिंपल लिखो स्टेम्स एपिडर्मिस। मैंने एपिडर्मिस वर्ड दिखा नहीं था यहाँ पर। तो वो stomata in the leaf of cactus is present in stems epidermis. Okay चलो ये मैंने स्पेलिंग लिख दिया, इसको नोट डाउन करो। Last question is whether the following statement are true और फॉल्स। ओके सो पहला, most of the interior hormones are called as trophic hormone. क्या ज़्यादातर इंटीरियर हार्मोन्स को हम लोग ट्रॉफिक हार्मोन्स बोलते हैं? तो यस, ये हमारा ट्रू है। 2.7। 2.8 में in cross pollination there is no need of carrier. ये भाई बहुत गलत बात है, क्योंकि क्रॉस पोलिनेशन अगर है तो वहाँ पे कोई तो कैरियर होना चाहिए ना, लेके जाएगा कौन? सो 2.8 हमारा हो गया false. Mendel's first law of inheritance is law of segregation, yes ये ट्रू है। 2.9 ट्रू हो गया। 2.10 in Sundari plant breathing roots are present, yes Sundari plant में ब्रीथिंग रूट होते हैं। सो 2.10 भी हमारा ट्रू है। 2.11 chewing of tobacco can lead to asthma, tobacco चिबाने से आपको एस्थमा हो सकता है क्या? सो अगर यहाँ पे बात है कि हो सकता है तो हाँ हो सकता है। 2.12 की हम बात करें, a high intense sound can cause damage to our stomach, yes ये भी ट्रू है। भाई आजकल साउंड पोल्यूशन इतनी ज़्यादा है और साउंड पोल्यूशन अगर बहुत ज़्यादा है तो ये आपके स्टोमक को भी इफेक्ट करने की सलाहियत रखती है, आपका डाइजेस्टिव सिस्टम इसमें ख़राब हो सकता है अगर आप काफ़ी समय तक लाउड स्पीकर के दरमियान पर रह रहे हो तो। ओके सो होप ये भी क्लियर हुआ। आगे हम लोग बढ़ते हैं अपनी मैच ऑफ द फॉलोइंग्स की तरफ। सो देखिए अब हम लोग यहाँ पे करेंगे अपने match of the following questions को। सो यहाँ पे सबसे पहले आपको बता रहे हैं एक्सोक्राइन ग्लैंड के बारे में। सो एक्सोक्राइन ग्लैंड यहाँ पे डायरेक्टली उसका जो कनेक्शन होगा सलेवरी ग्लैंड से। सो इसमें जो हमारा पहला का आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ई जाएगा, ठीक है। देन 2.14 में बोल रहा है बायपेडल लोकोमोशन। तो बायपेडल लोकोमोशन जो हम इंसानों में पाई जाती है। सो बायपेडल लोकोमोशन चूँकि इंसानों में पाया जाती है तो ये हमारा मैच करेगा ऑप्शन नंबर एफ, यानी कि मैन पे जा करके। क्रॉसिंग ओवर की हम बात करें तो आपने ऑलरेडी CELL DIVISION में पढ़ रखा है, क्रॉसिंग ओवर किस कहाँ पर होता है, मियोसिस में पाया जाता है। तो इसका आंसर होगा एफ। इस साइड लिखते हैं हम ई, इसका एफ और इसका फिर ए, 2.15 का। अब हम अगर 2.16 की बात करें जो कि जाइगोट है, तो जाइगोट आपको पता है कि ये डायप्लॉइड होता है, जो कि ऑप्शन नंबर सी पे आपको टू एन दिख रहा है, तो 2.16 का आंसर होगा option number C. Sex linked gene की हम बात करें तो सेक्स लिंक्ड जीन यहाँ पर एक ही आपको दिखाई दे रहा है जो कि हेमोफीलिया है। सो 2.17 का आंसर हो गया बी। देन 2.18 बोले कान्हा नेशनल पार्क, दो बचा ऑप्शन, एक ऑप्शन डी और ऑप्शन जी। तो मध्य प्रदेश में हो है आपका कान्हा नेशनल पार्क, यानी कि 2.18 का आंसर हो गया option number D, West Bengal पे नहीं है। एक ऑप्शन यहाँ पर हमारे पास एक्स्ट्रा था। होप ये पूरा मैच ऑफ द फॉलोइंग को क्लियर हो गया हो। देन अब हम मूव करते हैं अपने 1 मार्क्स के क्वेश्चन की तरफ। सो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है choose the odd one and write it, यानी कि इसमें से जो आपको अलग तरह का लग रहा है उसको निकाल के रखना है। तो इन चारों में insulin, glucagon, pituitary gland, thyroxine, इन चारों में जो इंसुलिन है ये सबसे अलग टाइप का है, क्योंकि भाई ये जो बंदा है इंसुलिन, ये लैंगरहैंस के एसलेट ऑफ लैंगरहैंस के अल्फा सेल से रिलीज होता है, इसी वजह कर ये सबसे ज़्यादा डिफरेंट है। इसका आंसर आप लिखो यहाँ पर द ऑड वन आउट कौन है, insulin, because it releases from islets of Langerhans. Okay, then आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2, 2.20 बोल रहा है mention one function of myelin sheath. अब माइलिन शीथ का जो एक फंक्शन है वो आपको बेसिकली आराम से पता है। ये क्या कहता है, ये एक्सोन के ऊपर जाने वाली वो परत है, आपका एक लेयर पाया जाता है एक्सोन के ऊपर जो बेसिकली उसका प्रोटेक्शन करता है एक्सोन का, ठीक है, और कुछ नहीं। तो ये एक्सोन का प्रोटेक्शन के लिए होता है। What is the main function, इसका मेन फंक्शन हो गया आपका एक्सोन का प्रोटेक्शन। सो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं 2.21 में बोल रहे हैं pair of related term is given below, on the basis of the relationship in the first pair write the suitable word in the gap of the second pair. So बोल रहे स्पोर, स्पोर को रिलेट किससे किया है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो अपने को पता है स्पोर क्या है, spore is the unit of asexual reproduction. A और सेक्सुअल अलग है ना, ए सेक्सुअल साथ में ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का यूनिट कौन है आपको पता है, गैमेट। सो यहाँ पर हमारा फिल इन द ब्लैंक्स में क्या आएगा, गैमेट आएगा। सो सिंपल एकदम, चलो जल्दी से नोट डाउन करो। नेक्स्ट 2.22, what does T T denote. ओ वाओ, ये तो हमने अपने मोनो हाइब्रिड क्रॉस में किया था। So capital T small T का मतलब क्या है भाई, ये क्या हो गया, देखो कैपिटल टी हमारा क्या था, ये आपका टॉल का ट्राइट्स है आपका, ये टॉल ट्राइट्स है, और स्मॉल टी क्या है आपका, स्मॉल ट्राइट्स, यानी कि कैपिटल टी नोट कर रहा है कि भैया जो भी प्लांट्स का ये है वो कैपिटल टी टॉल वाले कैरेक्टर को कैरी करता है, स्मॉल टी स्मॉल वाले कैरेक्टर को, यानी कि ड्वार्फ वाले कैरेक्टर को कैरी करता है। स्मॉल नहीं होगा यहाँ पर, ड्वार्फ होगा। अब यहाँ पर इसमें आप, आपको अगर याद हो तो मैं बताऊं आपको, दोनों एक साथ आ रहे हैं तो डोमिनेंट कौन करेगा, आपको पता है कैपिटल टी डोमिनेंट करेगा। तो आप सिंपल यहाँ पे लिख देना कि कैपिटल टी यहाँ पर जो है वो टॉल कैरेक्टर को कैरी करता है प्लांट का, स्मॉल टी किसको कैरी करता है, ड्वार्फ कैरेक्टर को। और जब ये दोनों साथ में हैं तो यानी कि जो प्लांट है वो ओवरऑल क्या होगा, टॉल होगा, क्योंकि टॉल वाला कैरेक्टर जो है वो ड्वार्फ के ऊपर डोमिनेंसी रखता है। होप ये आंसर भी आपको क्लियर हुआ होगा। देन हम लोग मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि how many chromosomes are present in a man. अब क्रोमोसोम्स की नंबर्स आपसे पूछा गया, नंबर्स कितना होता है। सो अगर आप पेयर्स में बात करते हैं तो पेयर में 23 होंगे, बट ऐसे नंबर पूछा तो 46 क्रोमोसोम्स, ठीक है। नंबर बोलेगा तो 46, अगर पेयर्स बोल देते हैं तो 23 pairs. Okay, then next question हमारे पास है mention one adaptation of Sundari plant for salt toleration. Salt toleration के लिए एक उसका हम अपने को एडेप्टेशन बताना। ये मैं स्क्रीन पे दिखाता हूँ, आप इसको इजीली देखिए, नोट डाउन कीजिए। 2.25 among the following four terms one includes the other three. यहाँ पर जो चार है, चार में से जो एक टर्म आपका है वो बाकी तीन को अपने साथ लेकर के चल देखते हैं क्या, find it out and write it. So Nitrosomonas, nitrogen cycle, denitrification और राइजोबियम। तो इसमें अगर हम आपको बताते हैं तो नाइट्रोजन साइकिल जो है ये अपने अंदर तीनों वर्ड्स को समेट लेते हैं। हाउ इट इज, आइए हम लोग देखते हैं। फिलहाल नाइट्रोजन साइकिल हम शॉर्ट में लिखते हैं उसको एनसी। सो नाइट्रोजन साइकिल के अंदर आपको देखने को मिलता है डी नाइट्रिफिकेशन, और डी नाइट्रिफिकेशन होने के लिए आपको चाहिए नाइट्रोजोमोनस बैक्टीरिया, और नाइट्रोजोमोनस बैक्टीरिया का एग्जाम्पल है राइजोबियम, ठीक है। तो यहाँ आपको सिंपली किसके बोलो find it out and write it, तो यहाँ पर आपको लिखना है नाइट्रोजन साइकिल आंसर होगा, क्योंकि नाइट्रोजन साइकिल में डीनाइट्रिफिकेशन देखने को मिलेगा। डीनाइट्रिफिकेशन करने के लिए नाइट्रोजोमोनस बैक्टीरिया की जरूरत है, और नाइट्रोजोमोनस बैक्टीरिया का एग्जाम्पल है राइजोबियम। आई होप ये भी आपको क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the temperature required for cryo preservation. तो क्रायो प्रिजर्वेशन के लिए जो आपको टेम्परेचर या पहला सेट यहाँ पे क्लियर, देन हम लोग अब मूव करते हैं अपने दूसरे सेट की तरफ, वहाँ पे वैसे ही हम लोग एमसीक्यूज को सॉल्व करेंगे। देखो दूसरा नंबर जो क्वेश्चन हमारे पास 1.2, इसमें तो पहले आप करेक्शन डालो, which of the following statement is incorrect about enzene लिखा है, एंजीन नहीं होगा यहाँ पर, ऑक्सीन होगा, ऑक्सीन हार्मोन के बारे में। सो ऑप्शंस पढ़ के देखो, देखो आपको पता है कि ट्रॉपिक मूवमेंट ये इनहेंस करता है, activate proton pump of the cell membrane, ये मेरे को पता ही नहीं क्या है ना, हमने इसके बारे में पढ़ा ही नहीं है। तो इस तरीके से हम लोग, अ, ऑप्शंस को एलिमिनेट करके आंसर ढूंढेंगे। Enhance the growth of axial bud, yes axial buds का ग्रोथ यही इनहेंस करता है। It diffuses towards pole from its source, so बिल्कुल ये सोर्स से पोल्स की तरफ मूव करता है, अपेक्स से बेस जो हमने पढ़ा था। सो बेसिकली इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी, ये प्रोटॉन पंप ऑफ सेल को नहीं एक्टिवेट करता है। Then Question number 1.3, which of the following hormone can increase blood pressure by constriction of blood vessel?